आज मैं बनाने जा रही हूँ कोलकाता का फेमस स्ट्रीट फूड रेसिपी जिसका नाम है पानी पूरी। इसे यहाँ पे puchka के नाम से जाना जाता है और पानी पूरी बनाते समय बहुत सारी मिस्टेक्स होती है, जैसे कि पानी पूरी फूलती नहीं है, उसकी पापड़ी बन जाती है, सौगी हो जाती है जल्दी, उतनी क्रिस्पी नहीं बनती है। इसलिए आज मैं लेकर आई हूँ पानी पूरी की फुल प्रूफ रेसिपी, जिससे कि आपकी हर पानी पूरी ऐसे ही क्रिस्पी बनेगी और बहुत ही टेस्टी बनेगी। साथ में इसके साथ हम बनाएंगे चटपटा सा पानी और साथ में आलू का मसाला, वो भी बिल्कुल Kolkata style. तो चलिए इसकी रेसिपी को चुटकी में बनाते हैं।
तो चलिए सबसे पहले हम आटा लगा लेते हैं। तो यहाँ पर हम ले रहे हैं दो कप गेहूं का आटा और ग्राम्स में देखें तो मैंने 250 ग्राम गेहूं का आटा लिया है और साथ ही में इसमें हम 60 ग्राम लगभग आधा कप सूजी डाल रहे हैं। तो जितना गेहूं का आटा ले रहे हैं उसका वन फोर्थ पोर्शन ही हमें यहाँ पे सूजी ऐड करना है, बहुत ज़्यादा सूजी नहीं ऐड करना है। सूजी डालने से जो गोलगप्पे हैं थोड़े से क्रिस्पी बनते हैं। और यहाँ पे मैंने सिर्फ नॉर्मल सूजी का इस्तेमाल किया है जो मार्केट में मिल रही है। और अब इसे हम बिल्कुल अच्छे से एक बार मिक्स कर लेते हैं। तो गोलगप्पे बनाने के लिए मेजरमेंट बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो जिस तरीके से मैंने आटा और सूजी का मेजरमेंट लिया है सेम वैसे ही आपको लेना है। अब चलिए इसका हमें एक बिल्कुल अच्छा सा सॉफ्ट सा Dough लगाना है। तो लेते हैं यहाँ पे पानी। तो यहाँ पे मैंने 200 सौ एम एल कप लिया है जिसमें भर के मैंने पानी ले लिया है और धीरे धीरे करते हुए हम पानी डालेंगे। तो एक साथ पानी नहीं ऐड करना है, अभी मैं थोड़ा सा ही पानी ऐड कर रही हूँ और बिल्कुल अच्छे से हम एक बार इसे मिक्स कर लेते हैं। एक साथ पानी डालने से क्या होता है, कभी आटा गीला हो सकता है, तो डिपेंड करता है कि आटा कितना पानी अब्जॉर्व कर रहा है, इसलिए हम धीरे धीरे करते हुए ही पानी डालेंगे। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं टोटल मैंने एक कप पानी पूरा इस्तेमाल कर लिया है और आटे को हम बिल्कुल अच्छे से नीट करते हैं। अब यहाँ पे आटा कैसा लगाना है ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। हमें यहाँ पे रोटी जैसा सॉफ्ट आटा नहीं लगाना है, हमें जो आटा लगाना है यहाँ पे थोड़ा सा मीडियम सॉफ्ट आटा लगाना है। तो इसलिए मैं यहाँ पे फिर से थोड़ा सा पानी डाल रही हूँ क्योंकि आटा अच्छे से बंध जा रहा है लेकिन अभी बहुत ज़्यादा हार्ड है, इसलिए पानी डालकर बिल्कुल अच्छे से इस तरीके से हम नीट करेंगे ताकि एक मीडियम सॉफ्ट Dough बन के रेडी हो जाए। तो यहाँ पे मैंने 250 एम एल पानी का इस्तेमाल करके पूरा आटा लगा लिया है और ये देखिए बिल्कुल मीडियम सॉफ्ट आटा बन के रेडी हो गया, ना ज़्यादा हार्ड है ना ज़्यादा सॉफ्ट है। अब इसे हम कवर कर देते हैं और 15 से 20 मिनट के लिए हम इसे साइड रखेंगे। यहाँ पर आटे को बिल्कुल अच्छे से कवर करके रखना है ताकि इसमें बिल्कुल भी हवा नहीं लगे, नहीं तो आटा ड्राई हो जाएगा। उसके बाद जब पानी पूरी बनाएंगे ना तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं बनेगा। तो इसके लिए आप इसे चाहें तो पॉलीथीन में अच्छे से पैक करके भी रख सकते हैं। तो 20 मिनट हो गया, अब हम प्लेट को हटाते हैं और यहाँ पे आटा बिल्कुल अच्छे से सेट हो गया है। अब इस टाइम जब हम नीट करेंगे आटे को ना तो ये थोड़ा सा पहले ही कंपैरिजन में सॉफ्ट हो गया क्योंकि अच्छे से फूल गया है। तो आप देख रहे हैं ना यहाँ पे सॉफ्टनेस बहुत इंपॉर्टेंट है, ना बहुत ज़्यादा गीला है ना बहुत ज़्यादा हार्ड है। ये देखिए कितना सॉफ्ट आटा बन के रेडी हुआ है, काफ़ी स्मूथ सा लग रहा है। तो इस समय इसमें हम डालते हैं दो चम्मच तेल और थोड़ा सा हाथ को भी हम तेल से ग्रीस कर लेते हैं और आटे को भी इस तरीके से तेल लगा के अच्छे से ग्रीस कर लेंगे ताकि ये हाथ में चिपके नहीं। और चलिए अब हम इसे तीन से चार पोर्शन्स में डिवाइड कर लेते हैं। तो इस तरीके से बड़े पोर्शन में इसे हम डिवाइड करेंगे क्योंकि हमें इसकी छोटी-छोटी लोई करनी है। तो आटे को मैंने यहाँ पे छः पोर्शन में डिवाइड किया है और इस तरीके से एक पोर्शन लेके हम बिल्कुल पतला रोल कर लेते हैं और इसकी हम छोटी-छोटी लोइयां बना लेंगे। तो जितनी बड़ी पानी पूरी आपको बनाना है उस हिसाब से इसे इक्वल पोर्शंस में डिवाइड कर सकते हैं।
अब यहाँ पे लोइयाँ तोड़ते समय ये ध्यान नहीं रखना है कि ये भी इक्वल हो, कुछ छोटी बड़ी हो सकती है। तो यहाँ पे पानी पूरी बनाने के लिए मैंने सभी आटे को इक्वल पोर्शंस में डिवाइड कर लिया है और चलिए अब इसे हम एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर देते हैं और इसके ऊपर हम डालते हैं थोड़ा सा तेल ताकि ये आपस में चिपके नहीं। हल्का सा ही तेल स्प्रिंकल करके हाथों से इस तरीके से हम रोल कर लेंगे। इस तरीके से रोल करने से ये बहुत आसानी से ये देखिए गोल शेप में आ गई है, काफ़ी स्मूथ है, तो हमें अलग से रोल करने की ज़रूरत नहीं है। वैसे आप चाहें तो एक एक पोर्शन लेके हाथ में इस तरीके से भी रोल करके रख सकते हैं, जिससे कि बेलना काफ़ी आसान हो जाएगा। अब चलिए इसे हम रोल करते हैं। तो रोल करने के लिए हम लेते हैं एक पोर्शन और इस तरीके से हम इसे रोल कर लेंगे। अब इसे रोल करते समय हमें ये भी ध्यान रखना है कि यहाँ पे पूरियों को बहुत पतला नहीं बेलना है। अगर आपने पतला बेला तो क्या होगा ये मैं आपको आगे बताऊँगी। जिस तरीके से मैं बेल रही हूँ वैसे ही बेलना है। और जो बाकी बची हुई लोई है ना, ये ध्यान रखें कि इसे हमेशा पैकेट में स्टोर करके रखें ताकि इसमें हवा नहीं लगे, नहीं तो सब ड्राई हो जाएगी तो उसके बाद पानी पूरी अच्छी नहीं बनेगी। अब यहाँ पर एक एक लोई को रोल करते जाना है और एक एक को हम इस तरीके से प्लास्टिक के ऊपर बिछाते जाएँगे। तो एक साथ ही हमें दोनों काम करना है, रोल करते जाना है, प्लास्टिक के ऊपर बिछाते जाना है, क्योंकि इसे हमें ड्राई करने रखना है। अगर आपके पास प्लास्टिक शीट नहीं है तो आप चाहें तो गीला मलमल का कपड़ा ले सकते हैं। तो इस तरीके से देखिए मैंने प्लास्टिक शीट के ऊपर हर एक को अलग अलग ही सेपरेटली सुखाया है, एक के ऊपर एक रख के नहीं सुखाना है। और ऊपर से हम फिर से इसके ऊपर प्लास्टिक कवर कर देते हैं, इसे खुला नहीं रखना है। और अगर आप गीले कपड़े पे सुखा रहे हैं ना तो ऊपर से हमेशा सूखा हुआ कपड़ा ही लगाना है, गीला कपड़ा ऊपर से नहीं ढकना है। और इसे हम आधे घंटे के लिए सूखने देते हैं। तो आधे घंटा हो गया है, इसे मैंने फ़ैन के नीचे नहीं सुखाया था, नॉर्मली आप ऐसे भी सुखा सकते हैं। और ये देखिए ऊपर की तरफ से कितने अच्छे से ड्राई हो गया है, हल्का ड्राई हो गया है, मतलब बहुत ज़्यादा वैसे नहीं सुखाना है, हल्का आप देख लें कलर चेंज हो गया है, लेकिन नीचे की तरफ से ये थोड़ा सा गीला है, आप देख रहे हैं। तो ऐसा करने का क्या कारण है ये मैं आपको आगे बताती हूँ। तो चलिए इन्हें फ्राई करते हैं। तो फ्राई करने के लिए यहाँ पे मैंने पैन में अच्छे से तेल ले लिया है और ध्यान रहे कि तेल बहुत अच्छे से गर्म होना चाहिए। यहाँ पे ठंडा तेल बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करना है। अगर आपने ठंडा तेल लिया तो क्या होगा ये मैं आपको आगे बताऊँगी। और यहाँ पर हमें पूरी कैसे डालना है, जो गीली वाली साइड है वो जाएगी गर्म तेल में और ड्राई वाली साइड ऊपर रहेगी। ऐसा इसलिए करते हैं क्योंकि जैसे ही गीली साइड गर्म तेल के कॉन्टैक्ट में आएगी और इस साइड में जो मॉइस्चर है वो गर्म तेल के कॉन्टैक्ट में आने से झट से स्टीम तैयार होगी और ये स्टीम बाहर निकलने की कोशिश करेगी, जिससे कि झट से हमारी पूड़ियाँ बहुत ही अच्छे से फूल जाएँगी। तो इसीलिए हमेशा इसे हम गीले कपड़े या फिर प्लास्टिक के ऊपर इस तरीके से सुखाते हैं और गीली साइड को पहले तेल में डालते हैं। तो ये देखिए कितनी अच्छी बलून की तरह हमारी पानी पूरियाँ फूल गई हैं और इसे फ्राई होने में कुछ सेकंड ही लगता है, इसे बहुत ज़्यादा देर नहीं फ्राई करना होता है और लग रही ना बिल्कुल मार्केट जैसी फूली फूली। तो चलिए इसे पैन से बाहर निकालते हैं और हर एक पानी पूरी यहाँ पे बहुत ही क्रिस्पी बननी है। कभी-कभी पानी पूरी सौगी बनती है, इसका क्या कारण है ये भी मैं आपको आगे बताती हूँ। अगर आप गीली वाली साइड को गर्म तेल में नहीं डाल रहे हैं तो इसका मतलब है कि आपकी पानी पूरियाँ अच्छी नहीं बनेंगी, ऐसा नहीं है। तब भी आपकी पानी पूरियाँ फूलेंगी, लेकिन उतनी नहीं फूलेगी जितना कि गर्म तेल में गीली साइड को डालने से फूलती है। तो ये देखिए दूसरा बैच भी बन के रेडी हो गया और कितनी फूली फूली पानी पूरियाँ बन के रेडी हुई हैं। एक भी हमारी पूरियाँ जो हैं पिचकी हुई सी नहीं है। तो इसी टेक्निक को फॉलो करके आप बहुत ही आराम से पानी पूरियाँ बना सकते हैं। अब चलिए जो छोटी छोटी टिप्स हैं वो भी देख लेते हैं। अगर हमारा तेल तेज़ गर्म नहीं है तो पानी पूरियाँ फूलेंगी तो, लेकिन वो अंदर से काफ़ी सौगी रहेगी, उतनी क्रिस्पी नहीं बनेगी।
इसलिए हमेशा ये ध्यान रखना है कि पानी पूरियाँ बनाते समय तेल बहुत अच्छे से गर्म हो, ताकि जो पूरियों में मॉइस्चर है वो जल्दी से ख़त्म हो जाएगा और ये हमेशा बहुत देर तक क्रिस्पी रहेगी। अब यहाँ पर आप फ्राई करते समय देख रहे हैं कुछ जो पानी पूरी अच्छे से फूल गई है, कुछ हमारी अच्छे से नहीं फूली है। इसका कारण है कि बेलते समय आपने पानी पूरियों को बहुत ज़्यादा पतला बेल दिया है, इस वजह से हमारी पानी पूरियाँ नहीं फूली हैं। वैसे जो पानी पूरियाँ नहीं फूली है ना, उनसे हम बहुत ही टेस्टी आज Churmur बनाएंगे, जो कि हमारे कलकत्ता में बहुत फेमस है। तो ज़रूरी नहीं है कि हर पूरियाँ फूले, अगर नहीं भी फूल रही है ना तो भी आप इसे आराम से यूज़ कर सकते हैं। ये खाने में बहुत ही क्रिस्पी लगती है। मुझे तो पानी पूरियाँ बनाते समय बहुत मज़ा आया, मिनटों में ये बन गई, बहुत मेहनत भी नहीं लगी। और सच बोलूँ तो मैं फ़र्स्ट टाइम बना रही थी, काफ़ी प्रैक्टिस के बाद मैंने भी आज ये पानी पूरियाँ बनाया है, बहुत ही टेस्टी बनी है और मेरे यहाँ तो झट से ख़त्म हो गई। अब यहाँ पर ये देखिए कितनी अच्छी बलून की तरह ये पानी पूरी फूली है, बिल्कुल सही टेक्निक के साथ। लेकिन यहाँ पे जब मैंने दूसरी पानी पूरी डाली तो ये अच्छे से नहीं फूली है, आप देख रहे हैं एक साइड से फूली है, एक साइड से पिचकी हुई है। तो इसका कारण है कि एक साइड मैंने पतला बेल दिया था और एक साइड मैंने मोटा बेल दिया था, यानी कि अगर आप अनइवन सा भी बेल रहे हैं ना तो आपकी पानी पूरियाँ अच्छे से नहीं फूलेंगी, इसी तरीके से बनेगी। तो बस यहाँ पे सभी पानी पूरियाँ बन के रेडी हो गई हैं, बहुत ही क्रिस्पी बनी है। और चलिए बिल्कुल Kolkata style बनाते हैं आलू का मसाला और चटपटा सा पानी। तो सबसे पहले हम खड़े मसालों को भून के रेडी कर लेते हैं। तो चलिए पैन में डालते हैं थोड़ा सा मेथी दाना, साथ में हम डालते हैं अजवाइन, फिर इसमें हम डालते हैं खड़ा धनिया, साथ में इसमें हम डालते हैं तीन से चार पीस लाल मिर्च, तीन से चार पीस लौंग डालेंगे और साथ में हम थोड़ी सी खड़ी लाल मिर्च और डाल रहे हैं क्योंकि ये तीखी नहीं है, बहुत अच्छा कलर आएगा। और फिर इसमें हम डालते हैं तेज पत्ता और थोड़ी सी खड़ी काली मिर्च डाल देंगे। तो ये सभी खड़े मसालों को हमें बिल्कुल अच्छे से भुनना है दो से तीन मिनट के लिए। तो यहाँ पे मीडियम लो फ्लेम पर रखकर इसे हल्का सा भून लेते हैं जब तक कि ये हल्के क्रिस्पी ना हो जाएं। अब यहाँ पे मैं जीरा डालना भूल गई थी, तो इसमें हम डालते हैं थोड़ा सा जीरा और फिर से इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे। तो ये दो से तीन मिनट ही हमें भुनना है, ज़्यादा देर नहीं भुनना है, नहीं तो मसाले जल जाएंगे। तो कंटिन्यूस चलाते हुए यहाँ पे दो से तीन मिनट हो गया है, हल्के से क्रिस्पी हो गए हैं, धनिया आसानी से टूट जा रहा है और बहुत ही अच्छी खुशबू भी आ रही है। तो बस हम फ्लेम को बंद कर देते हैं और इन मसालों को हम ठंडा होने के बाद डालते हैं जार में। तो कभी भी मसालों को हमें गरम-गरम नहीं ग्राइंड करना है, जब ये थोड़े से ठंडे हो जाएं उसके बाद ही ग्राइंड करेंगे। तो इस तरीके से देखिए मैंने मसाले बनाने के लिए बिल्कुल अच्छा सा पाउडर बना लिया है। चलिए इसे हम साइड रखते हैं और चलिए अब हम बना लेते हैं इमली का चटपटा सा पानी। तो यहाँ पे मैंने सौ ग्राम इमली ली है जिसे हम पानी डालकर अच्छे से भिगो देते हैं। लगभग आधे घंटा में इसे भीगने देंगे ताकि ये अच्छे से फूल जाएगी। तो यहाँ पे देखिए आधे घंटा हो गया है इमली को भिगोते हुए, आप देख रहे हैं कितने अच्छे से फूल गई है। अब हाथ से इस तरीके से हम इसे अच्छे से मैश कर लेते हैं ताकि इसका जो पल्प है सारा निकल जाए और जो बीज है वो अलग हो जाए। वैसे यहाँ पे जो इमली मैंने इस्तेमाल की है इसमें बिल्कुल भी बीज नहीं है, पल्प बहुत अच्छी क्वांटिटी में है। तो इस तरीके से मैश करते हुए अब इसे हम छान लेते हैं। छान देने से स्मूथ सा पल्प हमें मिल जाएगा और जो रेशे हैं वो अलग हो जाएंगे। तो इस तरीके से देखिए मैंने इमली का पल्प रेडी कर लिया है। और चलिए अब हम धनिया पुदीना का मिक्सचर बनाने के लिए लेते हैं जार और इसमें हम डालते हैं पुदीना के पत्ते, साथ में धनिया के पत्ते भी डाल देते हैं और दो पीस हरी मिर्च डालते हैं। आप चाहें तो इसे स्किप कर सकते हैं और थोड़ा सा पानी डालकर इसका हम पेस्ट बना लेंगे।
तो यहाँ पे धनिया पुदीना का पेस्ट रेडी हो गया है। अब इसे हम छान लेते हैं ताकि बिल्कुल स्मूथ सा मिक्सचर बन के रेडी हो जाए। वैसे आप इसे बगैर छाने भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन छलनी से छान लेना अच्छा रहता है। और ऊपर की तरफ ये जो धनिया पुदीना का रेशा है, इसका इस्तेमाल हम आलू के मसाले बनाने में कर सकते हैं। इससे बहुत ही अच्छी खुशबू आएगी, काफ़ी अच्छा फ्लेवर आएगा। तो ये हमारा मिक्सचर रेडी हो गया है और चलिए इसे हम डालते हैं इमली के पानी में। और फिर इसमें हम सभी मसाले डाल देते हैं। तो भुना हुआ जीरा पाउडर डालते हैं, थोड़ा सा काला नमक डाल देंगे। फिर इसमें पहले मैंने जो पानी पूरी मसाला बनाया था वो डाल देते हैं। साथ में इसमें हम धनिया डालते हैं, थोड़ा सा पुदीना डाल देते हैं। और इसमें अब हम डालेंगे गंधराज नींबू, जो कि मार्केट में बहुत ही आसानी से मिलता है। जनरली यहाँ पर पुचके वाले यही डालते हैं, वैसे आप नॉर्मल नींबू का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और फिर इसमें हम डालते हैं थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर और पानी डाल देते हैं। तो जितना खट्टा आपको खाना पसंद है उस हिसाब से यहाँ पे पानी की मात्रा को कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब इसमें हम डालते हैं थोड़ा सा चाट मसाला और बिल्कुल अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। तो बहुत ही चटपटा ये पानी बन के रेडी हुआ है। और जो गंधराज नींबू मैंने इसमें ऐड किया है ना, इसकी बहुत ही अच्छी खुशबू होती है। तो यहाँ पे सभी मसाले मिक्स हो गए हैं, लेकिन अभी ये काफ़ी खट्टा है और गाढ़ा भी है। तो इसमें हम फिर से पानी डालते हैं और थोड़ा सा पानी पूरी मसाला डाल देते हैं और अच्छे से मिक्स करेंगे। तो ये हमारा चटपटा सा पानी बन के रेडी हो गया है, जिसे देखा आपने कितनी जल्दी बन गया है। और चलिए अब हम आलू का मसाला भी बना लेते हैं। तो आलू का मसाला बनाने के लिए यहाँ पे मैंने पाँच से छः मीडियम साइज़ के आलू लिए, जिसे अच्छे से मैश कर लिया है। और अब इसमें हम डालते हैं उबले हुए लाल चना, साथ में लाल मिर्च पाउडर भी डाल देते हैं, साथ में इसमें हम काला नमक डालेंगे, थोड़ा सा भुना जीरा पाउडर भी डाल देते हैं। और फिर इसमें हम हरी मिर्च का पेस्ट डाल देते हैं और थोड़ा सा हम पानी पूरी मसाला डालेंगे जो पहले मैंने बना के रखा हुआ था। साथ में इसमें हम गंधराज नींबू भी डाल देते हैं, इसमें भी चाहे तो नॉर्मल नींबू का रस का इस्तेमाल कर सकते हैं। और थोड़ा सा इसमें बिल्कुल गाढ़ा इमली का पल्प डाल देते हैं। और साथ में इसमें हम डालते हैं धनिया पुदीना का मिक्सचर जो मैंने छान के रखा हुआ था। और फिर इसमें हम डालते हैं बारीक कटी हुई धनिया पत्ती और सभी को बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे आपने देखा कितना आसान है आलू का मसाला बनाना और पानी बनाना। और पानी पूरी तो आप देख ही रहे हैं, बहुत ही आसान है इसे बनाना। वैसे तो हमारे कोलकाता में सब इसे puchka बोलते हैं, आपके यहाँ किस नाम से फेमस है ये मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। तो इस तरीके से ये देखिए हमारा आलू का मसाला भी बन के रेडी हो गया है। जितना स्पाइसेस आप खाना पसंद करते हैं उस हिसाब से यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। तो चलिए एक पानी पूरी बना के देख भी लेते हैं। तो लेते हैं एक पानी पूरी और इसे हम इस तरीके से बीच में होल कर लेते हैं। ये देखिए कितना क्रिस्पी बना है। और साथ में हम इसमें आलू का मसाला डालेंगे। तो आलू के मसाले में थोड़ा सा puchka का पानी डाल देते हैं, जिससे कि ये काफ़ी सॉफ्ट हो जाएगा और चटपटा सा टेस्टी बनेगा। और मिक्स करने के बाद अब हम लेते हैं आलू का मसाला और इसे हम डालते हैं पानी पूरी में। और फिर इसमें हम डालते हैं puchka का पानी। तो यहाँ पे पानी को हमेशा एक बार चला लीजिए क्योंकि मसाले नीचे बैठ जाते हैं। और इस तरीके से हम इसे डिप करके खाएंगे। बहुत ही चटपटा और बिल्कुल मार्केट जैसा बना है। और ये हमारी बहुत ही चटपटी मस्त ही घर में बन गई है पानी पूरी। अब चलिए जो पापड़ी बच जाती है ना, इससे हम बनाएंगे चुरमुर। ये कोलकाता में बहुत ही फेमस है। तो पापड़ी से ये चुरमुर बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो यहाँ पे जो पापड़ी होती है जो फूलती नहीं है, बस इसी का हम इस्तेमाल करने जा रहे हैं। तो इसके लिए चलिए लेते हैं उबला हुआ आलू और इसके छिलके को इस तरीके से उतार लेते हैं। और यहाँ पे आलू के छिलके को उतारने के बाद अब हम आलू को रफली इस तरीके से कट कर लेंगे।
सभी आलू को रफली कट करने के बाद अब इसमें हम डालते हैं उबले हुए चना और फिर इसमें हम सभी मसाले डालते हैं। तो यहाँ पे हम काला नमक डाल देते हैं, साथ में थोड़ा सा जीरा पाउडर डालेंगे। फिर इसमें हम puchka का मसाला डाल देते हैं जो कि मैंने पहले बना के रखा हुआ था, जिसे आप स्टोर भी कर सकते हैं। और इसमें हम धनिया पत्ती डालते हैं और थोड़ा सा सादा नमक डाल देंगे। अब इसमें हम इमली का पल्प डाल देते हैं जिससे कि काफ़ी चटपटा सा लगेगा। साथ में हम नींबू का रस भी डाल देंगे इसमें। अब हम लेते हैं पापड़ी। तो ये पापड़ी जो है बहुत ही क्रिस्पी होती है, तो इस तरीके से हम हाथ से तोड़ कर डालेंगे। हमारे यहाँ पुचके वाले ऐसे ही डालते हैं, तो मैं सेम वही मेथड बता रही हूँ। फूली नहीं है तो क्या हुआ, बहुत ही टेस्टी बनती है। इसके ऊपर सूखा आलू लगा के भी आप खाएंगे ना तो बहुत टेस्टी लगता है। और चलिए इसमें हम डालते हैं थोड़ा सा puchka का पानी और बिल्कुल अच्छे से इसे हम मिक्स कर लेंगे। तो बस रेडी हो गया हमारा चुरमुर। चुरमुर बनाने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है। आप चाहें तो फूले हुए पुचके में पानी भर के खाइए और इससे आप चुरमुर बना सकते हैं। तो है ना पानी पूरी बनाना काफ़ी आसान। तो इसके लिए अब आपको मार्केट जाने की ज़रूरत नहीं है, घर पे ही बनाइए और मज़ा लीजिए। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और कमेंट ज़रूर कीजिए और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और फैमिली और फ्रेंड्स के साथ तो ज़रूर शेयर कीजिए ताकि वो भी घर में आसानी से पानी पूरी बना सकें।
इससे पहले मैंने सूजी और आटे से बहुत ही टेस्टी डोसा भी बनाया था जो कि आपको ज़रूर पसंद आएगा। इसकी रेसिपी को यहाँ पे क्लिक करके ज़रूर देखिए।